बच्चों, पिछले अध्यायों में आपने देखा कि किस प्रकार स्वतंत्रता के बाद से ही भारत में उद्योगों के विकास के लिए लगातार प्रयास किए जाते रहे। बहुत सारी औद्योगिक नीतियाँ निर्धारित की गई, बहुत सारी योजनाओं का निर्माण किया गया। कहीं ना कहीं ये योजनाएँ काफ़ी फलीभूत भी हुई, इनके बहुत अच्छे लाभ भी मिले, लेकिन हमने देखा कि इनमें कई दोष भी थे। अब ये जो औद्योगिक नीतियाँ चलती रही सतत, लंबे समय तक चलने के बाद एक समय ऐसा आया जब इस बात को महसूस किया जाने लगा कि कहीं ना कहीं इन नीतियों में किसी प्रकार के परिवर्तन की ज़रूरत है। यानी 1990 के आते आते तक देश की स्थिति ऐसी हो गई थी कि अधिकतर जो औद्योगिक इकाइयाँ थी वो बंद होने के कगार पे थी। कहीं पूंजी का अभाव था, कहीं कच्चे माल का अभाव था, कहीं कुशल श्रमिकों का अभाव था। तो कोई ना कोई कारण लगातार ऐसे बनते गए कि जो औद्योगिक गतिविधियाँ थी उनमें बाधाएँ आती गई, रुकावट आती गई, बहुत से बड़े-बड़े उद्योग बंद हो गए। और यहाँ पर महसूस की गई एक ऐसी औद्योगिक नीति की जो इस उद्योग को, इस विकास को एक नई गति प्रदान कर सके। क्या हुआ कि जब पुरानी औद्योगिक नीति 1956 को निर्मित किया गया और उसके आधार पर जब उद्योगों का व्यवस्थापन और संचालन किया जाता रहा, तो उस समय जो सरकार का सारा का सारा ध्यान जो था वो इन उद्योगों के, इन कंपनियों के राष्ट्रीयकरण की ओर था। यानी कि सबने चाहा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो कंपनियों के जिन उद्योगों की स्थापना हो वो सार्वजनिक क्षेत्र में हो। लेकिन इसके बहुत अच्छे कुछ इसके प्रभाव तो देखने को मिले, लेकिन ज़्यादातर इसके नेगेटिव प्रभाव देखने को मिले। सार्वजनिक क्षेत्र में स्थापित जो उद्योग थे वो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार, लाल फीताशाही और अकुशल श्रम के कारण जो पीछे होते चले गए। और एक स्थिति ऐसी आई जब एक तो निर्यात व्यापार जो था वो पूरा का पूरा बंद होने लगा, रोजगार जो था वो उसकी दर बहुत कम हो गई और साथ ही साथ कुछ इन नीतियों के फलस्वरूप कुछ ऐसी स्थितियां बन गई कि देश में एक भूखमरी, बेरोजगारी, गरीबी की एक जो समस्या थी उसने जन्म ले लिया।
कहीं ना कहीं वो जो नीतियाँ थी 1956 के आसपास की जो औद्योगिक नीतियाँ थी, वो रूसी साम्यवादी नीतियों से ही प्रेरित थी और वैसी विचारधारा थी कि सार्वजनिक क्षेत्र को आगे करना है, निजी क्षेत्र पर प्रतिबंध लगाने हैं। तो उस समय की औद्योगिक नीतियों में निजी क्षेत्र पर इतना अधिक प्रतिबंध लगा हुआ था कि आसानी से कोई भी निजी कंपनी या निजी उद्योग स्थापित नहीं हो सकते थे। चाहे लाइसेंसिंग व्यवस्था कहें या अन्य कोई प्रतिबंध, लेकिन कहीं ना कहीं निजी उद्योगों के स्थापना पर बहुत कड़े नियमन बनाए जा चुके थे। अब क्योंकि देश की स्थिति ऐसी हो गई थी कि गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, इन सब चीज़ों से निपटने के लिए ये जो पुरानी औद्योगिक नीतियाँ थीं, इनमें परिवर्तन बहुत ज़रूरी हो गया। और यहाँ पर फिर जन्म लिया नई औद्योगिक नीति ने, जिसे हम आर्थिक सुधार की नीति भी कहते हैं, या क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में इन नीतियों का निर्माण किया गया, इसलिए हम आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे की नीतियाँ भी इनको कहते हैं। तो आर्थिक सुधार में उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या क्या किया गया, किस संदर्भ में इसके अंतर्गत नियम बनाए गए, इसे हम इसका जो वास्तविक स्वरूप क्या होगा या इसका अर्थ क्या होगा, इसे हम प्रोफेसर डॉक्टर सी रंगाराजन की परिभाषा से और अधिक अच्छे से समझते हैं।
डॉक्टर सी रंगाराजन के अनुसार नई आर्थिक नीति में जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद किए गए विभिन्न नीतिगत उपाय और परिवर्तन शामिल हैं। इन सभी उपायों का संयुक्त लक्ष्य अर्थव्यवस्था की कुशलता को बढ़ाना है। विविध नियंत्रणों वाले विनिमय तंत्र की, चाहे वह निजी क्षेत्र में क्यों ना हो, क्षमता बिखर जाती है और प्रतियोगिता का स्तर भी घट जाता है। नई आर्थिक नीति का उद्देश्य अर्थव्यवस्था में और प्रतिस्पर्धी वातावरण तैयार करना है, ताकि आर्थिक प्रणाली की उत्पादकता तथा कार्यकुशलता में सुधार हो।
तो आपने देखा कि किस प्रकार उन्होंने तात्कालीन समय में देश की जो स्थिति थी, जो समस्याएँ थी, उनसे निपटने के लिए किस प्रकार नई औद्योगिक नीति के जन्म की बात कही। अब अगर हम ये जो नई औद्योगिक नीति थी, इस इसके क्या कारण थे, क्यों इसको बनाया गया, इसे अगर बिंदुवार अगर हम अध्ययन करें तो हम देखते हैं कि सबसे पहला कारण तो ये था कि राजकोषीय घाटा में लगातार वृद्धि हो रही थी। राजकोषीय घाटा पे हम नज़र डालें तो आ, सरकार क्योंकि सार्वजनिक हितों के लिए वचनबद्ध थी, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी कई क्षेत्रों में दी जा रही थी, ज़्यादा से ज़्यादा योजनाएं चाहे शिक्षा कहें या स्वास्थ्य कहें या परिवहन कहें, सभी क्षेत्रों में चलाई जा रही थी, लेकिन आय के साधन कहीं ना कहीं उतने अधिक नहीं थे या फिर उन आय के साधनों में कहीं से वृद्धि नहीं हुई। लगातार राजकोषीय घाटा होता रहा और इस कारण कहीं ना कहीं देश की आर्थिक स्थिति, अर्थव्यवस्था जो थी वो चरमरा गई। दूसरा हम इसका कारण कहें तो एक प्रतिकूल भुगतान शेष भी यहाँ पर एक महत्वपूर्ण समस्या थी जिसके कारण नई औद्योगिक नीति की जरूरत पड़ी।
हुआ क्या कि निर्यात जो था वो तो बंद होने लगा, लगभग बंद होने की कगार पे था, क्योंकि यहाँ पर जो प्रोडक्शन हो रहा था जिन उत्पादों का, या तो उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं थी, गुणवत्ता अच्छी नहीं थी, बहुत आधुनिक तकनीक की मशीनें नहीं थी हमारे पास, ऐसे कुछ कारणों की वजह से जो निर्यात व्यापार था वो लगभग समाप्ति की कगार पर आ गया। लेकिन आयात के लिए तो हमको दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ा। हम आयात के क्षेत्र में अभी तक आत्मनिर्भर नहीं बन पाए थे। तो यहाँ पर क्योंकि निर्यात तो हुआ नहीं और आयात की ज़रूरत लगातार बनती रही, तो विदेशी मुद्रा की जो बात आई, प्रतिकूल भुगतान संतुलन की बात आई, वो एक महत्वपूर्ण समस्या बन गई जिसने औद्योगिक नीति को जन्म दिया। तीसरे हम इसके कारण की बात करें तो हम देखते हैं कि उसी समय जो खाड़ी संकट एक महत्वपूर्ण कारण बना, क्योंकि 1990-91 के आसपास जब ईरान इराक का युद्ध छिड़ा तो क्योंकि तेल के भंडारण जो थे वो सर्वाधिक उनके पास थे और भारत जो है वो उनसे तेल का आयात करता था, और ऐसी कंडीशन में क्योंकि तेल के आयात में बहुत मुश्किलें होने लगी, बहुत सारे प्रतिबंधों का भी सामना करना पड़ा और एक बढ़ी हुई धनराशि पर तेल का आयात करना पड़ा, तो यहाँ पर भी जो अर्थव्यवस्था थी भारत की वो चरमरा सी गई। ऐसे ही एक अन्य कारण की हम बात करें तो हम देखते हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र में बहुत सारे उद्योग स्थापित तो कर लिए गए, लेकिन कहीं ना कहीं ये इन क्षेत्रों के जो उद्योग थे उनसे जो उम्मीद की जा रही थी उस उम्मीद पर खरा उतरने में ये कहीं ना कहीं असफल रहे। चाहे हम भ्रष्टाचार कहें या लाल फीताशाही करें या कर्मचारी की निष्क्रियता कहें, लेकिन जो अपेक्षा की गई सार्वजनिक क्षेत्रों से वो फलीभूत कहीं ना कहीं नहीं हो पाई। वैसे हम इसके कारण की बात करें तो विदेशी मुद्रा संकट भी एक महत्वपूर्ण समस्या थी। जैसे हमने देखा कि निर्यात लगभग रुक चुका था, लेकिन आयात पे कहीं पर भी हम रोक नहीं लगा पा रहे थे, क्योंकि देश की ज़रूरत थी, लोगों की ज़रूरत थी, तो बाहर से हमको सामान मंगाना पड़ता था। तो यहाँ पर जो विदेशी मुद्रा का तालमेल था वो गड़बड़ा सा गया और ऋण के चलते भी, बहुत सारे विदेशी ऋणों के चलते भी विदेशी मुद्रा का संकट हमारे सामने आ खड़ा हुआ। अब उस समय अगर हम देखें उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में तो भारत के आसपास पड़ोस के ऐसे कई देश थे जिन्होंने अपनी पुरानी औद्योगिक नीति को समाप्त करके नई औद्योगिक नीति को अपनाया और वो काफ़ी हद तक सफल भी रहे। तो उन पर, उनको भी देखते हुए और उनके बारे में भी सोचते हुए भारत ने भी यह महसूस किया कि शायद उसे भी एक नई औद्योगिक नीति की ज़रूरत है और यहाँ से नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे का जन्म हुआ। जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में जब नई औद्योगिक नीति को स्थापित किया गया तो इसका सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य यही रखा गया कि जो भारत की रुकी हुई अर्थव्यवस्था, आर्थिक विकास है, उसको गति प्रदान करना और जो भारत के जो चरमराए से उद्योग हैं उनको कहीं ना कहीं वापस फिर से विकसित करना और उनको एक नई दिशा प्रदान करना।
अब इन सभी उद्देश्यों को कैसे प्राप्त किया जाए, इसके लिए कुछ नीतिगत उपाय अपनाए गए। आइए देखते हैं कि कौन-कौन से नीतिगत उपाय इसके अंदर शामिल किए गए। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि नियंत्रित व्यवस्था के स्थान पर उदारता, यानी कि जहाँ पर आ, सरकार जो उद्योगों को बहुत उनके ऊपर नियंत्रण स्थापित की थी कि बहुत सारे उद्योग ऐसे होंगे जो सरकार के अधीनस्थ होंगे, सरकार के अधीन होंगे, आ, किसी भी प्रकार की कार्यवाही करने से पहले उन्हें सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये जो एक नियंत्रण की व्यवस्था सरकार ने बना रखी थी उसको बिल्कुल अपोजिट उसने उदारवादी व्यवस्था में उसने तब्दील कर दिया। यानी कि इन ये जो बहुत सारी नीतियाँ थी, लाइसेंसिंग व्यवस्था थी और बहुत सारे जो प्रतिबंध नियंत्रण लगाए गए थे उद्योगों पे, उसको समाप्त करके एक उदारवादी नीति को सरकार ने अपनाया। दूसरा इसका, इसकी जो नीति थी वो थी कि जब सार्वजनिक क्षेत्र को पहले जो इनकी नीति थी कि सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार किया जाए, निजी क्षेत्रों पे प्रतिबंध लगाया जाए, तो अब इसका जस्ट अपोजिट हो गया। अब ये हो गया कि सार्वजनिक क्षेत्र को थोड़ा सा संकुचित करते हुए, सीमित करते हुए निजी क्षेत्रों को अवसर दिया जाए, निजी क्षेत्र के जो उद्योग हैं उनके विस्तार और विकास की बात कही गई। शायद यही कारण था कि इन पर लगने वाले बहुत सारे प्रतिबंध समाप्त कर दिए गए ताकि आसानी से निजी क्षेत्र के जो लोग हैं वो उद्योग, उद्योगों की व्यापार की स्थापना कर सकें। साथ ही ये भी प्रयास किया गया कि विदेशी निवेश जो है उनको प्रोत्साहित किया जा सके। बहुत से हमारे देश में खदानें ऐसे थे, बहुत सारे उद्योग ऐसे थे जो हम देश में उनको चलाने के लिए तकनीक नहीं थी। तो ये प्रयास किया गया कि विदेशी कोई कंपनियां अगर चाहें तो देश में विनियोग कर सकती हैं, तो इसका भी प्रयास किया गया। साथ में एक नीति ये भी अपनाई गई कि अब क्योंकि उद्योगों को हमको निर्यात व्यापार बढ़ाना था, एक प्रमुख उद्देश्य ये था कि हम ऐसी वस्तुओं का उत्पादन अपने देश में करें जो हम निर्यात कर सकें, उनकी क्वालिटी अच्छी हो, उनमें गुणवत्ता हो, तो इसके लिए हमको चाहिए थी टेक्नोलॉजी। तो हम टेक्नोलॉजी के आयात की भी हमने बात की, हमने ये, ये भी प्रयास किया नई औद्योगिक नीति के अंतर्गत कि अब हम विदेशों से टेक्नोलॉजी का भी आयात करेंगे। वैसे ही यहाँ पर कृषि के आधुनिकीकरण की बात की गई। अब क्योंकि हमने देखा कि स्वतंत्रता के बाद से ही जो भारत के लोगों का जो मुख्य जो आजीविका थी उनकी वो कृषि ही थी। उस समय लगभग 70% जो देश की आबादी थी वो पूरी की पूरी कृषि पर निर्भर थी। तो कृषि भी एक महत्वपूर्ण उद्योग, एक महत्वपूर्ण कार्य के रूप में सरकार ने समझा और ये प्रयास किया गया कि अब कृषि में कुछ आधुनिकीकरण किया जाए, कृषि में कुछ आधुनिक यंत्रों का, कुछ आधुनिक तकनीकों का प्रयोग किया जाए। तो इस संबंध में जो जरूरी उद्योग है उनकी स्थापना की बात कही गई। साथ ही ये भी उपाय अपनाया गया कि जो व्यापारिक नीति है, राजस्व नीति है, मौद्रिक नीति है, अभी तक उनमें जो प्रतिबंध लगाए गए थे, जो बाउंडेशंस थे, उनको कम किया जाए या हटाया जाए, प्रतिबंधों को समाप्त किया जाए और एक उदारीकरण की जो औद्योगिक व्यवस्था है उसको अपनाया जाए।
साथ ही ये भी देखा गया कि राजकोषीय घाटा, जैसे हमने देखा कि नई औद्योगिक नीति अपनाने का एक महत्वपूर्ण कारण यही था कि राजकोषीय घाटा लगातार हो रहा था। तो राजकोषीय घाटे पर नियंत्रण कैसे किया जाए, कैसे उस घाटे को कम किया जाए, इसको भी इस नीति के अंतर्गत शामिल किया गया। तो ये तो बात रही उन नीतिगत उपायों की जो इसके अंतर्गत अपनाए गए। अब अर्थव्यवस्था में सुधार को ध्यान में रखते हुए ये नीतिगत उपाय अपनाए तो गए, लेकिन इसका जो मुख्य उद्देश्य था आर्थिक, जो नई आर्थिक नीति बनाई गई उसका जो मुख्य उद्देश्य था वो कहीं ना कहीं उसका मूल यही था कि भारत के जो लोग हैं उनका जीवन स्तर ऊंचा उठाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जा सके और उनको एक अच्छा जीवन स्तर जीने का अवसर दिया जा सके। फिर भी इसके कुछ अन्य उद्देश्य भी निर्धारित किए गए। प्रोफेसर श्री पी एन धर ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक इकोनॉमिक रिफॉर्म ऑफ इंडिया में इसके कुछ उद्देश्यों की व्याख्या की। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से उद्देश्य थे। तो अगर हम इनके उद्देश्यों की बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि स्वतंत्र व्यापार की नीति, जैसे कि हमने पहले देखा कि पहले जो व्यापार थे, निजी क्षेत्र के जो व्यापार थे उस पर काफ़ी प्रतिबंध लगे हुए थे। सरकार की नीति ही ऐसी थी कि सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार किया जाए, सार्वजनिक क्षेत्र को बढ़ावा दिया जाए, इसलिए कहीं ना कहीं निजी क्षेत्र पर उन्होंने काफ़ी प्रतिबंध लगाए हुए थे। तो यहाँ पर इसका एक उद्देश्य ये था कि अब जो हम व्यापार करेंगे उसमें हम स्वतंत्र व्यापार नीति को बढ़ावा देंगे, यानी कि प्रतिबंधों को हटाने का प्रयास किया करेंगे। दूसरा उसका उद्देश्य यह था कि स्वतंत्र विनिमय दर यहाँ पर लागू की जाएगी। विनिमय एक, के संबंध में जो सरकारी प्रतिबंध है, जो सार्वजनिक प्रतिबंध है, उनको कहीं ना कहीं समाप्त किया जाएगा और एक स्वतंत्र यानी कि यहाँ पर भी एक उदारवादी नीति अपनाई जाएगी। तीसरा अगर हम के हम इसके उद्देश्यों की बात करें तो ये प्रयास किया गया कि एक कुशल और गतिशील औद्योगिक क्षेत्र का यहाँ पर विकास किया जाए। तभी हमने बात की कि हम टेक्नोलॉजी को भी आयात करेंगे और जो हमारे श्रमिक हैं उनमें हम कार्य कुशलता लाने का प्रयास करेंगे। यहाँ विभिन्न प्रशिक्षण संस्थान जो है वो स्थापित किए जाएंगे जिनसे हमारी एक जो हाँ, एक जो कमी थी उद्योगों में, उद्योगों का, का जो निर्यात के योग्य हम वस्तुओं को हम का निर्माण हम नहीं कर पा रहे थे क्योंकि श्रमिक जो थे वो कार्यकुशल नहीं थे, तो कहीं ना कहीं उनमें कुशलता लाने की बात भी कही गई, ये भी एक उद्देश्य इसका रखा गया। साथ ही जो अगला इसका इसके उद्देश्य की हम बात करें तो देखते हैं कि एक स्वतंत्र प्रतियोगिता को यहाँ पर जन्म दिया जा सके, क्योंकि ये माना गया कि जब तक उद्योगों में, व्यापार में एक स्वस्थ प्रतियोगिता नहीं होगी तब तक हम उस योग्य व्यापार व्यवसाय को हम उतनी उन्नति पर नहीं ले जा सकते हैं जितना कि हमने एक्सपेक्ट किया, जिसके कारण हमने औद्योगिक नीतियाँ बनाई। तो कहीं ना कहीं प्रतियोगिताओं का होना भी यहाँ पर आवश्यक समझा गया। तो यहाँ पर एक उद्देश्य ये रखा गया कि उद्योगों के मध्य स्वतंत्र प्रतियोगिता एक बनी रहनी चाहिए। तो ये जो इसके कुछ मूलभूत उद्देश्य थे। आ, साथ में जब नई आर्थिक नीति उन्नीस लागू की गई तो उसके अंदर कुछ प्रमुख अंगों को शामिल किया गया, यानी कि आ, किस किस बिंदुओं को ध्यान में रखकर अब ये नीति आगे बढ़ेगी और उसके अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए जाएंगे। तो पिछले जो हमारे आंकड़े थे विकास के, उनको ध्यान में रखते हुए अब उसमें हमको नया क्या करना है इस पर बात की गई। तो बिंदुवार आइए देखते हैं कि किन-किन बातों पर विचार किया गया। पहला जो इसका अंग था वो था राजकोषीय नीति में सुधार। सबसे पहले ये माना गया कि हमने बार-बार हम देख रहे हैं कि कारण ये बना कि राजकोषीय घाटा लगातार हो रहा था। अब ये प्रयास किया गया कि राजकोषीय नीति में सुधार किया जाए। तो क्या किया गया राजकोषीय नीति में सुधार लाने के लिए? राजकोषीय नीति में सुधार की बात करें तो नब्बे इक्यानवे में जो सकल घरेलू उत्पाद 8.4 परसेंट था, वो जब इतने सारे उपाय किए गए, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे लाई गई, तो उसके बाद ये जो सकल घरेलू उत्पाद था और ये जो राजकोषीय घाटा था ये कम होकर उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में पाँच परसेंट हो गया और वर्ष 2000 और 2001 में ये घटकर चार परसेंट हो गया। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो पहली पहला हमारा जो कारण था कि राजकोषीय घाटा जो है उसको नियंत्रित करना है, तो वहाँ पर हमने काफ़ी हद तक सफलता प्राप्त कर ली और इसके लिए बहुत सारे अच्छे कार्य भी किए गए, जैसे सार्वजनिक व्ययों पर नियंत्रण किया गया। बहुत सारे क्षेत्रों में जो अलग-अलग सार्वजनिक व्यय सरकार कर रही थी, तो जहाँ उसे लगा कि अंकुश लगाना चाहिए वहाँ पर अंकुश लगाया गया, सार्वजनिक व्ययों पर काफ़ी नियंत्रण स्थापित किया गया। साथ ही जो कर एवं गैर कर राजस्व जो आय थी उसके उस पर विचार किया गया कि किन किन चीज़ों पर कर लगाया जाए और किन किन जो मदें हैं उनको कर से मुक्त किया जाए, जिससे लोगों पर अतिरिक्त भार भी ना पड़े और राजस्व की प्राप्ति का जो कि महत्वपूर्ण स्रोत है कर, वो भी प्राप्त होता रहे। वैसे ही एक प्रयास ये भी किया गया कि सब्सिडी जो सरकार कई क्षेत्रों में दे रही थी, तो जहां बहुत ज़रूरी थी वहां सब्सिडी की व्यवस्था अभी भी लागू रखी गई, लेकिन बहुत सारे क्षेत्रों से सब्सिडी जो थी सरकार ने वो हटा ली। साथ ही ये भी प्रयास किया गया कि सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम जो हैं उनमें सुधार लाया जाए। हमने देखा कि कहीं भ्रष्टाचार या लाल फीताशाही या अकार्यकुशलता के कारण जो सार्वजनिक क्षेत्र खराब हो रहे थे, इकाइयाँ जो बंद हो रही थी, उनमें कहीं ना कहीं कुछ ऐसे नियम कानून लाए जाएं जिससे सार्वजनिक क्षेत्र की जो व्यवस्था है उसमें सुधार लाया जा सके, ऐसा प्रयास किया जाए। तो ये सारे कार्य किए गए राजकोषीय घाटे के संबंध में, राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए। दूसरा इसका जो मूल बिंदु है उसके अंदर हमने देखा कि मौद्रिक नीति में सुधार का प्रयास किया गया। मौद्रिक नीति में सुधार के लिए जो सरकार के आय व्यय के स्रोत थे उस पर ध्यान दिया गया, कहाँ कहाँ से आय हो रही है और किन किन मदों पे व्यय हो रहा है, कहाँ कहाँ पर हम अपनी आय को बढ़ा सकते हैं और किन किन मदों पर सार्वजनिक व्यय जो है हम उनको रोक सकते हैं। तो सुचारू संचालन मुद्रा के द्वारा जब हम करते हैं तो कैसे उसको किया जाए, इस पर एक ध्यान दिया गया।
तीसरा यह भी देखा गया कि कीमत नीति में सुधार कैसे किया जाए, यानी ये प्रयास किया जाए कि कीमत जो वस्तुओं की है उस पर सार्वजनिक नियंत्रण रहे। पहले भी था, उन्नीस सौ इक्यानवे की नीति लागू होने के पहले भी था, सरकार आ, बहुत सारी चीज़ों पर कीमत का नियंत्रण सरकार के द्वारा होता था और बहुत सी चीज़ें ऐसे भी थी जिन पर जो कीमत निर्धारण था उसके लिए सरकार ने मांग और पूर्ति के आधार पर कीमत निर्धारण का अधिकार जो था वो उद्योगों को दे रखा था। तो यहाँ पर बहुत सारे जो ऐसे गलतियाँ थी, बहुत सारी ऐसी जो त्रुटियाँ थी जो कीमत निर्धारण में कहीं ना कहीं विफल हो रही थी, तो वहाँ पर सुधार लाने का प्रयास किया गया। उसके साथ ये देखा गया कि औद्योगिक नीति में भी सुधार ला जाए, क्योंकि इसकी तो पूरी पूरी व्यवस्था ही औद्योगिक नीति में सुधार की थी। तो औद्योगिक नीति के सुधार के लिए यहाँ पर क्या क्या किया गया कि जब 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को जब औद्योगिक नीति का यहाँ पर जन्म हुआ तो इसमें कुछ बिंदुओं को शामिल किया गया। क्यों शामिल किया गया? ताकि औद्योगिक नीति में सुधार लाया जा सके। तो इसमें पहला बिंदु जो था वो ये था कि छह उद्योग को छोड़कर बाकी सभी उद्योगों से जो औद्योगिक लाइसेंसिंग की अनिवार्यता थी वो समाप्त कर दी गई। दूसरा ये किया गया कि सार्वजनिक क्षेत्र के विनियोग को, पहले सार्वजनिक क्षेत्र ऐसे थे जिनमें सत्रह उद्योग ऐसे थे जिनमें विनियोग किया जा सकता था, लेकिन इन्हें घटाकर आठ उद्योग तक सीमित कर दिया गया। यानी सत्रह उद्योग ऐसे थे जिसमें सिर्फ सार्वजनिक विनियोग ही हो सकते थे, तो उनकी संख्या घटाया गया ताकि निजी विनियोगों को इसमें प्रोत्साहित किया जा सके। तीसरा एक ये काम किया गया कि व्यापार का जो व्यापार एकाधिकारात्मक व्यवसाय प्रबंध यानी एमआरटीपी था उसको समाप्त किया गया। बहुत से व्यापार ऐसे थे जिन पर सरकार का एकाधिकार था, कोई दूसरा व्यक्ति, कोई दूसरी निजी संस्था उनकी स्थापना नहीं कर सकती थी, तो उन पर से ये जो एमआरटीपी एक्ट था वो हटा दिया गया। फिर भी इसके कुछ कुछ अपवाद रहे, जैसे 100 करोड़ से अधिक के पूंजी वर्ग की जो कंपनियां थी उन पर वो लागू रहा। आगे हम इसके बारे में और अच्छे से अध्ययन करेंगे। साथ ही ये देखा गया कि उद्योग स्थापित करने की नीति के संबंध में उदारता, जो हम आगे चल के पढ़ेंगे कि उदारीकरण, उदारता की नीति, यानी कि बहुत ज़्यादा जो प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार था, बहुत सारे प्रतिबंध लगे हुए थे, उनको कम किया गया और उद्योगों के स्थापना को सरल बनाने का प्रयास यहाँ पर किया गया। अब अगला जो यहाँ पर बिंदु अपनाया गया वो था विदेशी विनिमय नीति में सुधार। विदेशी विनिमय नीति भी जैसे हमने देखा कि कुछ ऐसी थी प्रॉब्लम बहुत सारी थी, जो भुगतान प्रतिफल का असंतुलन था वो भी कहीं ना कहीं विदेशी विनिमय नीति के कारण था, तो उसमें सुधार लाने के लिए क्या-क्या काम किए गए। सबसे पहले तो देश के जो 34 प्राथमिक, हमने उद्योगों को प्राथमिक और द्वितीयक में बांटा है, आपने बीएसटी में भी पढ़ा है, तो जो चौंतीस प्राथमिक उद्योग थे उसमें इक्यावन प्रतिशत विदेशी इक्विटी यानी विदेशी विनियोगों को इक्यावन प्रतिशत तक बढ़ाने के लिए रास्ता वहां पर खोल दिया गया।
दूसरा यहाँ पर जो उच्च प्राथमिकता वाले उद्योग थे उनमें जो घरेलू बिक्री थी वो पाँच प्रतिशत थी और निर्यात जो था वो आठ प्रतिशत यानी कि एक करोड़ तक के रॉयल्टी के भुगतान करने का सरकार ने निर्णय लिया। तीसरा उसमें यह व्यवस्था की गई कि भारतीय वस्तुओं का विदेशी व्यापार में विदेशी क्षेत्रों में उनका, उनकी गुणवत्ता के कारण उनका निर्यात बना रहे, इसलिए बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी का, बहुत अच्छे कच्चे माल का और बहुत अच्छे श्रमिकों को नियोजित किया जाए व्यापार में, ऐसा प्रयास किया गया। आ, साथ ही अगर हम इसको अगला पॉइंट देखें तो ये बताता है कि सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम में जो भारी हानि हो रही थी, सरकार ने ज़्यादा से ज़्यादा उपक्रम को अपने अंडर में तो ले लिया, निजी उद्योग, निजी जो क्षेत्र थे उस पर प्रतिबंध लगा दिया। उनकी ऐसी विचारधारा थी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो उद्योग होंगे वो सार्वजनिक क्षेत्र में होंगे, लेकिन इतनी हानि हुई, इतनी हानि हुई कि नई औद्योगिक नीति की ही ज़रूरत पड़ गई। तो यहाँ पर जो सार्वजनिक क्षेत्र की जो हानि हो रही थी उसको कम करने के लिए कुछ नीतिगत निर्णय जो है वो सरकार के द्वारा लिए गए। तो कौन-कौन से वो नीतिगत निर्णय थे? सबसे पहले यहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत संरक्षण के लिए निर्धारित उद्योग की जो संख्या थी, जो पहले की सत्रह थी, उसे घटाकर आठ कर दी गई। यानी केवल आठ ही उद्योग ऐसे होंगे जो जिन पर सार्वजनिक क्षेत्र का नियंत्रण होगा, निजी क्षेत्र उसमें हस्तक्षेप, निजी क्षेत्र वहाँ पर अपना जो उद्योग धंधे वो स्थापित नहीं कर सकते। लेकिन बाद में वो जो उद्योग थे उनको भी घटाकर छह किया गया, आगे हम देखेंगे। और फिर उसके बाद देखा कि जो बजटीय सहायता जो थी, जो बजट के अंतर्गत सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग को जो अतिरिक्त सहायता प्रदान की जाती थी, आगामी बजट में उसको भी कम कर दिया गया। और ये प्रयास किया गया कि निजी क्षेत्र में जो सार्वजनिक क्षेत्र जो है उसमें निजी क्षेत्र को भी शामिल किया जाए और उनके विनियोग को बढ़ाया जाए, यानी उनका जो शेयर है उसके परसेंटेज को बढ़ाने का प्रयास किया गया। साथ में ये भी किया गया कि जो बीमार पड़े उपक्रम है, बीमार पड़ी औद्योगिक इकाइयाँ हैं, उसमें कुछ नई तकनीकों को डाला जाए, कुछ कुशल कर्मचारियों को, कुशल श्रमिकों को डाला जाए और उन्हें फिर से विकास की एक गति प्रदान की जाए। तो सार्वजनिक क्षेत्र को भी वापस एक नया रूप देने के लिए बहुत सारे प्रयास इस नीति के अंतर्गत किए गए। अगला बिंदु हम इसमें सुधार कार्य में देखें तो हम देखते हैं कि व्यापारिक नीति में सुधार की बात की गई। व्यापारिक नीति में हमने पहले देखा कि बहुत प्रतिबंधात्मक नीति थी, निजी क्षेत्रों पे बहुत से प्रतिबंध लगे हुए थे। यही कारण था कि कोई भी उद्योगपति या कोई भी पूंजीपति बहुत आसानी से किसी उद्योग को स्थापित करने में हिचकिचाता था, क्योंकि सरकार ने इतने प्रतिबंध लगा रखे थे कि कोई भी हाथ नहीं डालता था नए उद्योगों की स्थापना में। तो उन सब प्रतिबंधों को हटाया गया। क्या-क्या कार्य किए गए इसके लिए? सबसे पहले तो लाइसेंस प्रतिबंध व्यवस्था जो थी वो समाप्त कर दी गई। कुछ एक उद्योग थे, लगभग छह उद्योगों को छोड़कर बाकी उद्योग की स्थापना से लाइसेंस की जो व्यवस्था थी वो समाप्त कर दी गई।
उसके बाद पूंजीगत वस्तु और कच्चे माल से जो आयात कर था वो हटा दिया गया, क्योंकि पूंजीगत वस्तुओं के अंतर्गत वो बड़ी भारी मशीनें आयात की जाती थी जिनका प्रयोग देश में कई वस्तुओं के उत्पादन के लिए किया जाता था। तो क्योंकि मशीनों के आयात पर अगर कर ज़्यादा है तो उन मशीनों से जो प्रोडक्शन होगा, जो उत्पादन होगा, उन वस्तुओं का मूल्य बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता था और कहीं ना कहीं इस कारण से जो उद्योगपति थे वो पूंजीगत वस्तुओं के आयात से हिचकिचाते थे। तो पूंजीगत वस्तु मशीनों का आयात अच्छे से हो सके और देश में उनको प्रोडक्शन यूनिट के रूप में उनको उपयोग में लाया जा सके, तो इसलिए पूंजीगत वस्तुओं से और कच्चे माल से जो आयात कर था उसको हटा दिया गया। साथ ही ये प्रयास किया गया कि विदेशी विनिमय एक कोष बनाया जाए, यानी विदेशी मुद्राओं का जब हम आदान प्रदान करते हैं निर्यात और आयात व्यापार के अंतर्गत, तो उसके लिए भविष्य में अगर ज़रूरत पड़े तो हम उसका प्रयोग कर सकें, इसके लिए विदेशी विनिमय कोष का निर्माण यहाँ किया गया। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि अगला जो कदम उठाया गया वो था सामाजिक नीति में सुधार का। अब क्योंकि केवल अर्थव्यवस्था जो है, आर्थिक जो क्रियाएं हैं, कहीं ना कहीं उनका क्रियान्वयन और साथ में आर्थिक नीति में सुधार, दोनों का जैसे मैंने पहले भी बताया कि जो मूलभूत उद्देश्य था ये तो ये, वो तो यही था कि भारत के जो लोग हैं उनके जीवन स्तर में सुधार लाया जाए। अब चाहे वो उद्योगों की नीतियों को परिवर्तित करके लाया जाए या कैसे भी लाया जाए, लेकिन मूलभूत उद्देश्य एक ही था। अब क्योंकि लोगों के जीवन स्तर की हम बात करते हैं, भारत के जनता के हम जीवन स्तर की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये सामाजिक उद्देश्य से जुड़ जाता है। अब वहाँ पर जो एक मूलभूत समस्याएँ थी बहुत सारी, जैसे गरीबी, बेरोजगारी, अशिक्षा, जो समुचित स्वास्थ्य व्यवस्था का ना हो, हो पाना, इन मूलभूत ज़रूरतों पे सबसे पहले फोकस किया गया और कोशिश किया गया कि कैसे इन मूलभूत समस्याओं से निपटा जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रयास किया गया कि प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक उपचार, पेयजल आपूर्ति, सही परिवहन व्यवस्था, इस पर फोकस किया गया और इसके लिए एक राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना का निर्माण किया गया, जिसमें हम अभी भी सुनते हैं कि बहुत सारी योजनाएँ चलाई जाती हैं, जैसे वृद्धावस्था पेंशन योजना, मातृत्व के लिए जो सहयोग दिया जाता है, मातृत्वकालीन लाभ, समूहों के लिए समूह बीमा लाभ योजना, ऐसे बहुत सारी योजनाओं का संचालन किया गया जिससे हम सामूहिक हितों को यहाँ पर प्रोत्साहित कर सकें। तो ये कुछ ऐसे बिंदु थे जिनको नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत क्रियान्वित किया गया और काफ़ी लाभ यहाँ पर हम देखते हैं कि देखने को मिला है।
अब अगर हम भारतीय औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की विशेषताओं की बात करें कि क्या इसकी विशेषता रही, कौन-कौन से मेन जो पॉइंट थे वो इसमें शामिल किए गए, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें तीन बिंदुओं को अपनाया गया और उन्हीं तीन बिंदुओं के आधार पर पूरी कार्यप्रणाली संचालित हुई। कौन-कौन से तीन बिंदु थे? तो हम सबसे पहले देखते हैं कि उदारीकरण यानी कि लिबरलाइजेशन, दूसरा निजीकरण यानी कि प्राइवेटाइजेशन, और तीसरा हम यहाँ पर देखते हैं वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन। ये तीनों ही उस समय देश की जरूरत बनी। इन तीनों को अपनाकर ही भारतीय औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे का निर्माण किया गया और काफ़ी जो उद्योग व्यापार के क्षेत्र में जो परिवर्तन हुए वो इन तीन बिंदुओं के आधार पर ही हुए। तो सबसे पहले हम देखते हैं उदारीकरण यानी कि लिबरलाइजेशन क्या है। अब जैसे कि नाम से स्पष्ट है, उदारीकरण, उदार व्यवस्था, उदार बनने की नीति। तो हमने देखा कि जो पहली नीति जो थी सरकार की प्रतिबंधात्मक नियंत्रणात्मक नीति थी, ज़्यादा से ज़्यादा निजी क्षेत्रों पर नियंत्रण लगाया जा सके। अब वो भारतीय जो आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे बनी वो सीधे पूरब से पश्चिम की ओर आ गई, यानी जहां बहुत ज़्यादा नियंत्रण की बात की जा रही थी अब बिल्कुल नियंत्रण हटा दो, एकदम उदारवादी व्यवस्था अपना दो, क्योंकि मूल जो कारण था वो था औद्योगिक जो विकास है उसको गति प्रदान करना था और कैसे भी करके देश की अर्थव्यवस्था को सुधारना था। तो यहाँ पर उदारीकरण की बात की गई और उदारीकरण के अंतर्गत जो नियंत्रित व्यापार थे, व्यापारों के ऊपर जो अत्यधिक नियंत्रण था उसको समाप्त करके उदारीकरण की एक नीति अपनाई गई। या हम कह सकते हैं कि उदारीकरण के अंतर्गत उद्योग तथा व्यापार को अनावश्यक प्रतिबंधों से मुक्त करके एक प्रतिस्पर्धात्मक वातावरण का वहां पर निर्माण किया गया। इसके अंतर्गत हम ये भी देखते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में अठारह उद्योगों को छोड़कर बाकी उद्योगों से लाइसेंस की जो व्यवस्था थी वो पूरी तरीके से समाप्त कर दी गई। उन्नीस सौ संतानवे के आते तक लगभग छह उद्योग ही ऐसे बचे थे जिन पर, जिनकी स्थापना से पहले लाइसेंस लेना अनिवार्य कर दिया गया। दूसरा, इसके अंतर्गत यह देखा गया कि उद्योग बाजार अपने विस्तार के लिए उनको पूरी तरीके से स्वतंत्र कर दिया गया। क्या होता था, इन नीतियों के आने से पहले उद्योगों को मांग या पूर्ति के अनुरूप बहुत ज़्यादा अपने क्षेत्र का विकास या विस्तार करना, उद्योगों का विकास या विस्तार करना सरल नहीं था। बहुत सारे ऐसे प्रतिबंध लगे हुए थे जिनके लिए अपने उद्योगों का विकास करने के लिए उनको सरकार से परमिशन लेनी पड़ती थी। आ, लेकिन उद्योग औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के आने के बाद इन प्रतिबंधों को भी समाप्त कर दिया गया। अब सभी निजी औद्योगिक इकाइयां अपने उत्पादों की मांग और पूर्ति के अनुरूप अपने उत्पादों का, का विस्तार करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र हो गई थी।
एक अगला बिंदु यहाँ पर यह भी देखा गया कि जो एकाधिकारात्मक प्रतिबंध, एकाधिकारात्मक प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम हमने देखा एमआरटीपी को यहाँ पे समाप्त कर दिया गया। तो बहुत से क्षेत्र ऐसे थे जहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र का एकाधिकार था, वहाँ पर निजी क्षेत्र ने भी कदम रखा और उद्योग को एक नई गति प्रदान की। तो जब उदारीकरण की जब बात आई तो हमें, हमने यहाँ पे देखा कि उदारीकरण में जो लघु उद्योग थे उनमें जो निवेश था उसकी सीमा को बढ़ाकर लगभग 60 लाख रुपया कर दिया गया। सरकारी निवेश को वहाँ पर प्रोत्साहन दिया गया क्योंकि कहीं ना कहीं लघु उद्योग भी ऐसे थे जो रोजगार के एक महत्वपूर्ण स्रोत साबित हुए। साथ ही जो उद्योगों को प्रतिस्पर्धात्मक और कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए आयात पे जो प्रतिबंध थे वो कम किए गए, क्योंकि हमने देखा था कि पूंजीगत मशीनों पूंजीगत जो सामान थे और कच्चे माल थे उनके आयात पे बहुत सारे कर लगे हुए थे, टैक्स लगे हुए थे। अब पूंजीगत सामान के अंतर्गत मशीनों का ही आयात किया जाता था, तो टैक्स के कारण उन मशीनों का जो उद्योगपति हैं वो आयात नहीं कर पाते थे। लेकिन यहाँ पर जब जो ये इस व्यवस्था के तहत जब आयात कर यहाँ पर समाप्त कर दिया गया तो उसके बाद जो पूंजीगत वस्तु यानी पूंजीगत मशीनरी थी उनका भी आयात सरल हो गया और जो प्रोडक्शन था इकाइयों का वो बढ़ गया। अब हमने देखा कि नई औद्योगिक नीति के अंतर्गत जब हमने उदारीकरण पर फोकस किया, बहुत सारी चीज़ें उसके अंतर्गत लाई गई, लेकिन एक बात यह भी रही कि उदारीकरण की आवश्यकता क्यों महसूस की गई। तो अगर उदारीकरण की आवश्यकता की बात करें तो कुछ बिंदुओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि इसलिए उदारीकरण आवश्यक था। जैसे हम ये कह सकते हैं कि रोजगार का सृजन करना था। हमने देखा कि वो जो स्थिति थी 1990-91 के आसपास की जो स्थिति थी, क्योंकि जो औद्योगिक इकाइयाँ थी वो लगभग लगभग बंद या बीमार वाली कगार पे थी, तो क्योंकि उद्योग ही नहीं थे तो रोजगार की बात वहाँ पर नहीं की जा रही थी, तो उद्योगों का सृजन करना था, इसलिए उदारीकरण की भी आवश्यकता महसूस की गई। दूसरा यहाँ पर देखा गया कि बजट जो था वो घाटे का बजट था और निरंतर उसमें वृद्धि हो रही थी, यानी प्रतिवर्ष जो बजट आता था वो घाटे का ही बजट था। अब कहीं ना कहीं ये जो घाटा था उसका एक प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष संबंध हम कहें तो औद्योगिक इकाइयों से ही था। तो अगर बजट को नियंत्रित करना है, घाटे को अगर नियंत्रित करना है, तो ऐसा सोचा गया कि कहीं ना कहीं उद्योगों के विकास और विस्तार के साथ ही उसको नियंत्रित किया जा सकता है, और उद्योगों का विकास अगर करना है तो अब उदारीकरण को अपनाना जरूरी समझा गया। एक बात यहाँ ये भी देखी गई कि महंगाई में लगातार वृद्धि हो रही थी।
जनसंख्या की जो समस्या थी वो तो यथावत बनी हुई थी, जनसंख्या वृद्धि हो रही थी और एक तरफ औद्योगिक इकाइयाँ जो थी वो बंद पड़ी थी, आयात करने के लिए हमारे पास विदेशी मुद्रा भी नहीं थी। अब ऐसी कंडीशन में महँगाई का बढ़ जाना वाजिब था। कैसे महँगाई के दर को नियंत्रित किया जाए? तो घूम फिर कर फिर वहीं पर पहिया आता था कि कैसे भी करके अर्थव्यवस्था को सुधारा जाए, उद्योग धंधों को ठीक किया जाए, बंद पड़ी औद्योगिक इकाइयों को फिर से चालू किया जाए ताकि लोगों को रोजगार मिले, उनका जीवन स्तर सुधरे। तो कहीं ना कहीं घूम फिर कर औद्योगिक इकाइयों के सुचारू संचालन की बात आई और सुचारू संचालन के लिए उदारीकरण की जरूरत महसूस की गई। ऐसा ही एक बिंदु ये भी देखने को मिला कि प्रतिकूल भुगतान संतुलन की जो स्थिति निर्मित हो चुकी थी, यानी कि निर्यात तो कुछ हो नहीं रहा था, आयात की आवश्यकता लगातार बढ़ती जा रही थी, उस पर नियंत्रण हमको स्थापित करना था। हमको आयात और निर्यात का जो संतुलन था उसको बराबर करना था, क्योंकि हमने इसके पहले देखा कि विदेशी मुद्रा की अपर्याप्तता जो थी, विदेशी ऋण का जो भार था वो कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था को दबाया जा रहा था, कमजोर करता जा रहा था। तो प्रतिकूल भुगतान संतुलन को भी एडजस्ट किया जा सके, समायोजित किया जा सके, इसके लिए भी उद्योगों के विकास की जरूरत पड़ी और उद्योगों के विकास के लिए उदारीकरण की जरूरत पड़ी। साथ ही ये भी कहा जा सकता है कि विनियोग का जो ढांचा था उस पर भी प्रतिकूल प्रभाव था। बहुत सारे उद्योग धंधे ऐसे थे जिनमें निजी क्षेत्रों के विनियोग पर प्रतिबंध लगा हुआ था और यही कारण था कि वो जो औद्योगिक इकाइयाँ थी वो प्रॉपर काम नहीं कर पा रही थी। तो यहाँ पर कुछ प्रतिबंधों को ढीला किया जाना जरूरी था, इसलिए भी उदारीकरण की आवश्यकता महसूस की गई। साथ में ये भी देखा गया कि विदेशी ऋण का जो बोझ बढ़ता जा रहा है, निर्यात कुछ हम कर नहीं पा रहे हैं और आयात की हमको ज़रूरत है तो हमको विदेशी मुद्रा चाहिए और विदेशी ऋण, क्योंकि अब देश की जो अर्थव्यवस्था थी उसको कहीं ना कहीं कैसे भी चलाना था, लोगों को जो उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की चीज़ है, रोटी कपड़ा मकान है, वो तो सरकार को मुहैया कराना ही था। ऐसे में विदेशों से ऋण लेने की जो ज़रूरत पड़ी और पड़ती गई, तो लगातार इन ऋणों का जो बोझ था वो बढ़ता जा रहा था। तो ये काफ़ी हद तक औद्योगिक विकास से ही कम किया जा सकता था, ऐसी धारणा थी और कहीं ना कहीं ये सही भी थी। तो औद्योगिक विकास को फिर से यहाँ पर हम घूम फिर कर उदारीकरण यहाँ पर हमने उदारीकरण की जरूरत यहाँ पर हमने महसूस की। वैसे हम ये कह सकते हैं कि अब क्योंकि प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा था और आयात करने में हम सक्षम नहीं थे, तो जो देशवासियों का था, लोगों का जीवन स्तर जो था वो लगातार गिरता जा रहा था। तो ये कुछ बिंदु ऐसे थे जिनके कारण उदारीकरण की आवश्यकता महसूस की जाने लगी।
ऐसे ही हम देखें तो आर्थिक उदारीकरण जो था वो कुछ उद्देश्य और विशेषताओं को साथ लेकर चल रहा था। कौन-कौन सी उसकी विशेषताएं थी, किन उद्देश्यों को वो अपने साथ में लिए हुए था उदारीकरण, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इसके उद्देश्यों या विशेषताओं की बात करें तो हम देखते हैं कि लाइसेंस को यहाँ पर जब समाप्त किया गया तो ये एक बहुत बड़ा कारण बना कि उद्योग जो थे, व्यापार जो थे, उनमें निजी क्षेत्रों का प्रवेश बढ़ने लगा और कहीं ना कहीं जो औद्योगिक व्यवस्था थी वो सुचारू रूप से चलने लगी। दूसरा हम इसमें देखें तो आर्थिक विकास की प्रक्रिया में जो रुकावट आई हुई थी, सिर्फ सार्वजनिक क्षेत्र का अस्तित्व था, निजी क्षेत्र आ ही नहीं पा रहे थे। अब यहाँ पे जो सार्वजनिक क्षेत्र भी थे वो भी प्रॉपर काम नहीं कर पा रहे थे। तो जब उदारीकरण की नीति को अपनाया गया, निजी जो क्षेत्र थे उनको यहाँ पर आने का अवसर दिया गया, तो आर्थिक विकास जो था वो एक नई दिशा उसको प्रदान की गई और एक नई गति उसने पकड़ी। साथ में ये भी देखा गया कि विदेशी विनियोग यहाँ पर बढ़ गया। निजी क्षेत्रों में और सार्वजनिक क्षेत्र में दोनों ही क्षेत्रों में विदेश की जो कंपनियां थी उनको आमंत्रित किया गया, विदेश विनियोग के लिए उनको बुलाया गया, तो विदेशी विनियोग जो था वो यहाँ पर बढ़ने लगा और देश की जो बंद पड़ी और बीमार जो उद्योग धंधे थे उनको भी एक नई दिशा मिल गई। साथ ही यहाँ पर यह भी देखा गया कि भुगतान संतुलन की हम बात कर रहे थे कि भुगतान संतुलन जो था वो प्रॉपर नहीं था, खर्च हमको ज़्यादा करना था और आय हमारे पास कम हो रही थी। तो यहाँ पर जब उदारीकरण की नीति को अपनाया गया और उद्योगों का विकास होने लगा तो भुगतान संतुलन की जो स्थिति थी वो सही हो गई। कृषि की हम बात करें तो यहाँ पर कृषि ने भी जो एक कहना चाहिए कि तीव्र विकास हुआ और एक सही गति जो कृषि की होनी चाहिए थी वो उसको मिल गई, क्योंकि जो पूंजीगत जो यंत्र थे, मशीनरी थी, उन पर जो प्रतिबंध लगे हुए थे, आयात के जो कर बहुत ज़्यादा लगे होते थे और जो प्रतिबंध लगे हुए थे वो जब समाप्त कर दिए गए तो बहुत सारे मशीनों का हम आयात करने लगे, बहुत सारे कृषि उपकरण हम अपने देश में भी बनाने लगे और आवश्यकता पड़ने पर आयात भी करने लगे। तो ऐसी कंडीशन में कृषि में जब हमने तकनीकों का प्रयोग किया तो जाहिर सी बात है कि कृषि का विकास होना तय था। एक उद्देश्य यह भी माना गया कि प्रतिस्पर्धा का सामना करने के लिए हमको उद्योगों को उसके योग्य बनाना है, तो हमने क्योंकि विदेशों से तकनीकों का आयात किया, जो उच्च क्वालिटी के, अच्छी क्वालिटी के जो कच्चे माल थे उसका हमने प्रयोग करने का प्रयास किया, तो हम हमारे द्वारा जो प्रोडक्ट बनाए गए अब उनकी क्वालिटी, अब उनकी गुणवत्ता ऐसी थी कि उनको हम निर्यात भी कर सकते थे और अगर देश के लोग भी अगर उसका उपयोग करते हैं तो उनका जीवन स्तर सुधर सकता था।
वैसे ही लाल फीताशाही का अंत होता है यहाँ देखा गया। अब क्योंकि सार्वजनिक क्षेत्र में जो एकाधिकारात्मक व्यापार व्यवहार की जो बात थी वो समाप्त हो चुकी थी। अब जिन उद्योग, जो उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र में थे उनके प्रतियोगी उद्देश्य उद्योग जो थे वो निजी क्षेत्रों में भी आप आ गए। धीरे धीरे चाहे हम टेलीकॉम कंपनियां कहें, चाहे बहुत सारे हम अन्य संसाधनों की बात कहें, धीरे धीरे प्राइवेट सेक्टर से जो गवर्नमेंट सेक्टर थे वो प्रतिस्पर्धा में आ गए, प्रतियोगिता में आ गए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भ्रष्टाचार और लाल फीताशाही का अंत हो गया। साथ ही जो मूलभूत जो समस्याएं थी जिनको ध्यान में रखकर जो भारतीय आर्थिक जो भारतीय आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे का निर्माण किया गया, जो जैसे गरीबी, बेरोजगारी, अशिक्षा, महंगाई, ये जो मूलभूत समस्याएं थी इनको काफ़ी हद तक कम करना इसका एक उद्देश्य रहा और काफ़ी उसमें सफलता मिली।